What's happening guys, this is Electra. तो आज हम लोग बने हुए हैं एक BABY SITTER एंड हमारी ड्यूटी ये है कि हमें एक बच्चे का ध्यान रखना है जब तक कि उसके पेरेंट्स घर पे नहीं आ जाते। अब ये सुनने में तो बहुत ज्यादा इजी लग रहा होगा कि एक बच्चा है उसका ध्यान रखना है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, बट प्रॉब्लम की बात यह है कि ये बच्चा कोई नॉर्मल बच्चा नहीं है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं, let's go. Night 1, the sitter, it's time for bed. The child, is that what you think? Okay, तो ये बच्चा गाइस हमें अभी से ही डराने लग चुका है। मुझे नहीं पता आगे जाके हमारे साथ क्या-क्या चीजें होने वाली है, बट फाइनली हम लोग आ चुके हैं इस अपार्टमेंट के अंदर एंड मेरे सामने ये बच्चा बैठा हुआ है। मुझे लगा था आराम से किसी बेड पे सो रहा होगा, बट ये तो मेरा ही वेट कर रहा था। और ये मुझे घूर क्यों रहा है? हेलो भाई, क्या हुआ तेरे को? तेरी आईब्रो कहाँ पर है? पता नहीं यार, क्या अजीब सा बच्चा दे दिया मुझे ध्यान रखने के लिए। पर चलो ठीक है, फिलहाल मैं इसका ध्यान बाद में रखूंगा, पहले मैं इसका घर देख लेता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अगर ये अचानक से मेरे को कुछ लाने के लिए बोले तो मैं यहाँ पे घूमता ही रहूँ। ओके, तो यहाँ पे इसकी एक नैपी पड़ी हुई है एंड ये बाथरूम है यहाँ का, और यहाँ पे सारी की सारी बेसिक चीजें पड़ी है, तो मेरे को ज्यादा कुछ तो यहाँ से मिला नहीं है। फिलहाल अभी चलते हैं सामने आगे वाले इस रूम के अंदर एंड ये शायद से यहाँ का किचन है। ओके, तो यहाँ पर एक फ्रिज है एंड ऊपर थोड़े बहुत ड्रॉर्स है। और ये बुक है क्या भाई साहब? किचन के अंदर बुक कौन रखता है? कुकिंग फॉर, uh, नैपी, नैपीज, ये सब क्या खाते हैं भाई ये लोग? और यहाँ पे कुछ एग्स वगैरह रखे हैं जिसको मैं, uh, मैंने गलती से तोड़ दिया है, बट कोई नहीं, ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है, कोई नहीं भाई, बाद में साफ कर देंगे। वैसे भी मुझे इस पूरे घर का ध्यान रखना है। A soul trapped by the baby in yellow has been set free. Okay, तो ये पता नहीं क्या चीज़ थी, बट मुझे लग रहा है ये भूतिया बच्चा है और ये कुछ ना कुछ तो भाई यहाँ पे अजीब हरकतें करता है। पिकअप लैडल, ये क्या है? वैसे अपने किसी काम का नहीं है तो यार ये सब चीजें बंद करते हैं। एंड फिलहाल मुझे देखना है कि मुझे इस बच्चे के लिए करना क्या है। तो यहाँ पे गाइज अपने लिए कुछ टास्क लिखकर आ चुके हैं, जिसमें से नाइट वन का टास्क है feed the baby, get bottle from fridge. Okay, तो मुझे इसकी बॉटल लेकर आनी है जो कि फ्रिज के अंदर मुझे मिलेगी, तो इसको ओपन करते हैं। ओ, ओ ये रही बॉटल, ठीक है, इसको उठाया मैंने फ्रिज के अंदर से एंड जल्दी से अभी देते हैं इस बेबी को। ओ खुश हो गया। अबे ये क्या, अभी अभी मैंने इसको दूध पिलाया और एक सेकंड में इसने अपनी नैपी गंदी कर ली। और एक तो इसकी शक्ल इतनी ज्यादा गंदी है ना। एक काम कर बेटा, तू यहाँ पर बैठ, मैं दो मिनट में आ रहा हूँ। अ, वैसे अपना नेक्स्ट टास्क आ चुका है, take baby to changing table. अच्छा मुझे इसको टेबल पे लेके जाना है, ठीक है। तो अंदर यहाँ पे बाथरूम में मैंने जो टेबल देखी थी, शायद से मुझे इसको यहाँ पे बिठाना है एंड अभी मुझे इसकी नैपी चेंज करनी है। भाई यार सच में BABY SITTER होने में ना काफी ज्यादा ड्रामा होता है। मतलब एक बच्चे, अ, हेलो, अबे तू बाहर कैसे आया? ये रेंगता रेंगता नीचे से बाहर आ गया क्या? बड़ा फास्ट बच्चा है। चलो कोई नहीं भाई, इसकी नैपी चेंज कर देते हैं एंड ओके अब ये खुश हो चुका है और इसकी स्माइल बहुत ही ज्यादा घटिया है। Put baby to bed, take baby to bed. चल भाई तेरे सोने का टाइम आ चुका है, अभी जल्दी से मैं जाके इसको इसके बेड के ऊपर रख देता हूँ, जो कि, अ, इसका बेडरूम कहाँ पर है? तो ये रूम तो लॉक्ड है एंड अगर मैं इसको ओपन करूँ, ओके तो ये तो इसका बेडरूम नहीं है, I think ये इसका बेडरूम है। ओ लेट्स गो। तो मुझे इसका बेड मिल चुका है एंड मुझे इसको इसके अंदर डालना है। आराम से बैठा रहे यहाँ पर, कोई भी फालतू की बकवास करने की जरूरत नहीं है। और इसका रूम भाई सच में काफी मस्त है। और अपना नेक्स्ट टास्क आ चुका है, find the story book and sit down. अच्छा मुझे इसको सुलाना भी पड़ेगा। चलो कोई नहीं भाई, अभी इसका ध्यान रखने के लिए आया है तो सारी की सारी चीजें करनी पड़ेगी। The prince and the cat. Okay तो जल्दी से इसको पढ़ते हैं।
Across the shore ओह अच्छा ठीक है भाई, पहले से ही पढ़ रहे हैं।
Across the shore, in distant lands, said the cat with much delight.
तो गाइज अभी मैं इसको सोने से पहले एक स्टोरी सुना रहा हूँ जिसको सुन के ये सो जाए।
Excitedly,
बट साथ ही में आप एक बार ये फोटो देखो जो यहाँ पे बनी हुई थी, मतलब एक cat थी एंड उसके साथ यही वाला बच्चा था।
they walked through the golden garden gate, flowing fountain.
एक और फोटो है यहाँ पर और ये बच्चा बड़ा हो गया और ये कोई ना कोई सी तो कैट है जो इसके साथ हमेशा से है।
Look at the dancing
अरे ठीक है भाई जल्दी पढ़ यार, नहीं पढ़नी मुझे, सो गया ना ये बच्चा।
kicking down.
हाँ ओ ठीक है, ये फिलहाल यहाँ पे आराम से सो चुका है तो इसका डोर बंद करते हैं। वैसे डोर ऐसे नहीं बंद करना, सबसे पहले इसकी लाइट बंद करनी है। ओह मैं इसको वापस से ओपन नहीं कर सकता। चलो ठीक है यार, सो गया, वैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड ये वाला डोर भी बंद कर देते हैं, बेफालतू में पता चल रहा है यहाँ पे आ गया। और गाइस अब अपना टास्क है wait for parents, watch TV on the sofa. ठीक है भाई, तो चलो फाइनली इतनी ज्यादा मेहनत करने के बाद थोड़ी देर आराम से हम रेस्ट कर सकते हैं। वैसे ज्यादा मेहनत तो मैंने करी नहीं है, उसको बस दूध पिलाया, उसकी नैपी चेंज करी और उसको सुलाकर आ गया। बट ठीक है, फिलहाल मैं थक चुका हूँ तो मैं अभी सो जाता हूँ। अबे ये रोने लग गया भाई, अभी अभी तो तेरे को सुला कर आया हूँ मैं। सेटल बेबी। ठीक है भाई, तो अभी जल्दी से मुझे वापस से ऊपर जाके इस बच्चे को सेटल करना पड़ेगा। और पता नहीं ये रोने क्यों लग गया भाई, अभी तो तेरे, अबे कहाँ गया? मुझे इसकी आवाज यहाँ से आ रही है, क्या यहाँ पर है? इधर तो नहीं है। वॉशिंग मशीन, अबे तेरी भाई ये क्या है? ओके गाइस, तो अपने साथ भूतिया चीजें होना स्टार्ट हो चुके हैं एंड ये कुछ रखा हुआ है, अल्ट्रा लो डेफिनेशन अनलॉक। पता नहीं यार क्या चीजें मुझे मिली जा रही है, बट ठीक है, यहाँ पे मैं वॉशिंग मशीन में क्यों बच्चा ढूंढ रहा हूँ, यहाँ पे नहीं है वो। ओके ये वाला रूम तो लॉक्ड है, तो शायद से वो, अबे तू नीचे कैसे आया? वापस से ऊपर। एक तो ये पता नहीं टेलीपोर्ट कैसे हो जाता है अचानक से। Put baby to bed again. चलो भाई वापस से इसको इसके बेड के अंदर छोड़ के आते हैं। आप बैठा रहे यहाँ पर और मैं वापस से कोई स्टोरी नहीं सुनाने वाला। और ये रो रहा है। Put the correct plushie in the cot. Plushie, plushie कहाँ पर है? यहाँ पे कुछ ये सामान तो है but oh rubber duck plushie ये चाहिए क्या तेरे को? अबे नहीं नहीं नहीं, शायद से इसको ये नहीं चाहिए। एक बेबी प्लशी है, ये चाहिए क्या? ये भी नहीं चाहिए, तो फिर क्या चाहिए? कैट? हाँ वैसे शायद से इसको कैट चाहिए क्योंकि इसकी स्टोरी बुक में भी कैट थी और अब ये काफी ज्यादा खुश हो चुका है। Leave and close the door. वैसे इसकी लाइट का बटन कहाँ है भाई? ये वापस से नहीं उठना चाहिए यार। चलो कोई नहीं, लाइट का बटन तो मुझे मिला नहीं है, बट ये वाला डोर बंद करते हैं एंड अभी निकलते हैं भाई इस जगह से बाहर। और क्या मैंने कुछ आवाज सुनी? अबे ये डोर कैसे ओपन हुआ यार? तू यहीं पर है ना? ओह ये सो चुका है, ठीक है भाई, आराम से सोता रहा भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब हम वापस से चलते हैं थोड़ा सा चिल करने के लिए ताकि मैं आराम से रेस्ट कर पाऊं। वैसे यहाँ पे एक ही बॉक्स है, toy box locked, free two more souls. ओह तो वो जो सोल्स मुझे मिल रही थी उसको फ्री करने से मैं ये बॉक्स ओपन कर सकता हूँ, ठीक है। बट अभी चलो फाइनली मैं वापस से आ चुका हूँ अपनी जगह पे एंड अभी तो ये बच्चा मुझे शायद से सोने देगा। ओके, तो फाइनली गाइज हमने सक्सेसफुली अपनी फर्स्ट नाइट सर्वाइव कर ली है एंड अब आ चुकी है night two. The child laughing, look look isn't it funny, the sitter I told you not to do that. Okay देखते हैं भाई नाइट टू में क्या क्या चीजें होने वाली है। वैसे नाइट वन कुछ ज्यादा डेंजरस नहीं थी तो नाइट टू का भी मुझे ऐसा कुछ लग नहीं रहा है कि कुछ खास होने वाला है। बट वो बच्चा कहाँ पर है? गेट बॉटल फ्रॉम फ्रिज। तो बॉटल मुझे चाहिए इसके फ्रिज के अंदर से, जो कि अबे ये अपने आप बंद हुआ है, मैंने इसको बंद नहीं करा है। और वो बॉटल अभी अभी तो यहीं पर रखी हुई थी भाई। अगर अबे ये डोर भी बंद हो चुका है। ओके गाइस, तो अभी अपने साथ कुछ ज्यादा ही बुरी चीजें होना स्टार्ट हो चुकी है क्योंकि मैं इस जगह से बाहर नहीं निकल सकता हूँ। क्या यहाँ पे कोई, ओ बॉटल मिल चुकी है मुझे, ठीक है। एंड अभी मैंने ये वाला डोर ओपन कर दिया, अब ये बच्चा यहाँ पर आ गया। अबे जब तेरे पास इतनी पावर्स है तो खुद बॉटल उठा के पानी, आई I mean mean, दूध पी लेना। और इसने वापस से गंदगी मचा दिया, तो मुझे इसको वापस से लेके जाना पड़ेगा इस वाले रूम के अंदर। वैसे इस बार गाइस मेरे पास एक ट्रिक है, मैं इसको यहाँ पे बिठाने के बाद ये वाला डोर बंद कर देता हूँ ताकि ये इस जगह से बाहर ही नहीं निकल पाए। तो ठीक है, अभी यहाँ पर बैठा हुआ है, मुझे इसकी नैपी उठानी है। अबे इसकी भाई ये नहीं भागता तो इसकी नैपी भाग जाती है। अब इसकी नैपी कहाँ से पकड़ू भाई, रुक जाए। अबे ये क्या है भाई, अबे वहां कहाँ जाके ठुक गया? ये देखो भाई यहाँ कबर्ड के अंदर छुप चुका है। अबे तेरी रुक जा भाई, मुझे कहाँ तक, तेरी तो इधर आ, भैंस की आंख भगा रहा है मुझे। एक काम कर बेटा, तू भागता रह। ये करा मैंने डोर बंद एंड आ जा बेटा आ जा। जहां पे भी जा रहा है वहां की चीजें। अबे यार ये तो कुछ ज्यादा ही मतलब अजीब है यार, भागे जा रहा है। अब बेटा तू इस वाले रूम के अंदर आ चुका है एंड मैं तेरे को यहाँ पे फाइनली पकड़ने वाला हूँ। लो मैं क्या पकड़ूंगा, खुद ही जाके बैठ गया वहां पे। भाई साहब किचन के अंदर गया, वहां पे शेफ की हैट पहन ली, उस रूम के अंदर गया वहां पे चश्मा पहन लिया। पता नहीं भाई कुछ अजीब ही नैपी है। बट अभी गाइस फिलहाल मैं शायद से इसके पेरेंट्स के रूम में आ चुका हूँ एंड ये रूम मुझे सच में बहुत ज्यादा प्यारा लग रहा है। मतलब ऐसा रूम मुझे सच में वैसे भी काफी ज्यादा सही लगता है। एक बेड होता है, साथ में बहुत बड़ी विंडो। बट फिलहाल मैं ये सब देखने के लिए नहीं आया हूँ। मुझे फिलहाल अभी उस बच्चे को ये वाली नैपी पहनानी है। ओके अब वो बच्चा ना गायब हो गया हो बस। तू यहाँ पे है, ओ मेरा वेट कर रहा है, ठीक है इसको ये पहना देते हैं। Put baby to bed, take baby to bed. यार बस यही काम रह गया अपना, इसको दूध पिलाओ, इसको दूध। ओ ओके मैं जस्ट अभी इस रूम से बाहर आया हूँ एंड ये जो बच्चा है ये अपने आप जाके यहाँ पे बैठ चुका है। और मुझे लग रहा है ना कि इससे ज्यादा फालतू नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि अगर इसको गुस्सा आ गया ना तो ये हमें मार सकता है। वैसे मारेगा तो क्या, मेरे पास काफी सारी चीजें इससे बचने के लिए, बट फिलहाल मुझे इसको सुलाना था तो वो मैंने अपना काम कर दिया है। एंड अभी चलते हैं वापस से नीचे। वैसे ये वाला डोर में बंद नहीं, एक बारी बंद नहीं करते, एक बारी अंदर चल के देखते हैं कि यहाँ पे चीज क्या क्या रखी हुई है। और शायद से गाइज इसके जो पेरेंट्स है वो ड्रॉइंग करना पसंद करते हैं, तो इन्होंने यहाँ पर एक स्केच बना रखा है जिसमें नॉर्मल ये बेबी है, बट इसके अंदर थोड़ा ज्यादा डेंजरस है और इसके अंदर तो ये कुछ ज्यादा ही अलग है। बाय the way यहाँ पर एक कैट भी है और काफी सारे स्टिकर्स भी लगे हुए हैं। एंड यहाँ पर गाइस ये एक पैसिफायर है, I think इसको पैसिफायर ही कहते हैं, in emergency break glass. But अभी हमें कोई इमरजेंसी नहीं है तो मैं इसको ओपन नहीं कर सकता हूँ। एंड अभी अपना टास्क अगर हम देखें, find the story book and sit down. आ गया भाई मैं तेरी स्टोरी सुनाने के लिए, यहाँ से उड़ियो मत प्लीज। इस बच्चे का ना कोई भरोसा नहीं है भाई, एकदम से उड़ जाता है। चलो ठीक है, आज हम इसको जो स्टोरी सुनाने वाले हैं उसका नाम है the prince and the rabbit. Okay इसको ओपन करते हैं। वैसे ये स्टोरी तो काफी मस्त है।
But his big red eyes they
ये रैबिट इस बच्चे से डरा हुआ है। ओ अबे क्या है तेरे को, इसको वापस से प्लशी चाहिए। ले भाई तेरा प्लशी मैं लेकर आ चुका हूँ, इसको पकड़ अब शांति से। अबे अब तेरे को ये वाला प्लशी भी नहीं चाहिए। वैसे लास्ट टाइम कैट की स्टोरी थी तो कैट वाला प्लशी चला था, तो इस बार रैबिट चल चुका है। ठीक है भाई, कंटिन्यू रीडिंग। भाई ये तो अपने मन के हिसाब से चल रहा है, मतलब अगर मैं इसके अकॉर्डिंग कुछ नहीं कर रहा हूँ ना तो ये तहस नहस करने लग जाता है। तो ठीक है स्टोरी को कंटिन्यू करते हैं। एंड यहाँ पे बच्चा इस रैबिट के पीछे पड़ा हुआ है।
relentless futile flight.
वैसे यहाँ पे काफी सारी चीजें लिखी भी हुई है भाई, मैं पेंटिंग ही देखे जा रहा हूँ।
Round the prince cried out, I need more now another.
वैसे ये सब देख के गाइस मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो कैट है वो इस बेबी की फ्रेंड है, बट ये जो Rabbit है वो actually में इससे डरता है।
I'll bring you some, don't worry.
And finally guys इसी के साथ इसकी सेकंड वाली स्टोरी भी कंप्लीट हो चुकी है एंड ये यहाँ पे सो चुका है। एंड फाइनली गाइस हम लोग वापस से आ चुके हैं रेस्ट करने के लिए। अबे ओ शायद से इसके पेरेंट्स आ गए। तो भाई फाइनली अपना काम खत्म हो चुका है। अ, ये क्या है? टोस्टी फूड। ओके तो अपने पास एक पार्सल आया है। मुझे लगा शायद से इसके पेरेंट्स आ चुके हैं तो हम इस जगह से जा सकते हैं, बट ठीक है। Put the box on the lounge table. अच्छा मुझे लाउंज टेबल पे रखना है। भाई मैं पढ़ नहीं रहा हूँ, पता नहीं क्यों। यही है ना lounge table. Finally some peace to watch TV. भाई अपने प्लेयर को पता नहीं टीवी देखने की इतनी क्यों पड़ी है। और टीवी देखते देखते हम वापस से सो चुके हैं। Let's go. और अब बारी है नाइट थ्री की। The sitter, good night sweet dreams, the children, I will show you my dreams. I think guys ये वाली नाइट अपने लिए सबसे ज्यादा डेंजरस होने वाली है, क्योंकि अभी तक इस बच्चे ने मेरे साथ ऐसा कुछ करा नहीं है, बट अगर ये सामने से ऐसा बोल रहा है तो कुछ ना कुछ तो बात होगी। ओके तो ये बॉक्स अपने आप यहाँ पे कैसे ओपन हुआ?
अबे ये क्या है? बंद हो भाई वापस से। ये डस्टबिन है, वैक्यूम क्लीनर है। पता नहीं यार इस घर में कैसी टेक्नोलॉजी है, बट अभी अपना टास्क है चिल आउट। पहली बार ऐसा हुआ है कि मुझे उस बच्चे को दूध नहीं पिलाना, बट उसकी रोने की आवाज मुझे आ चुकी है भाई। सच में अगर टास्क नहीं आता है तो ये खुद ही रो जाता है। आ रहा हूँ आ रहा हूँ भाई, आ रहा हूँ मैं, तेरे पास ही आ गया। क्या चाहिए तेरे को, क्या चाहिए? बस हो गया। इसको भी ना भाई सिर्फ ऊपर ही बुलाना था मुझे। चलो अभी वापस से नीचे चलते हैं। Find something to eat, perhaps a cheese toasty. All right guys, तो अभी मुझे यहाँ पर एक चीज टोस्टी बनाना है अपने खाने के लिए। पहली बार ऐसा हुआ है कि मैं अपने खाने के लिए यहाँ पे कुछ बनाने वाला हूँ एंड उसका सारा का सारा सामान इस फ्रिज के अंदर रखा हुआ है। वैसे अपने पास एक टोस्टी मेकर है तो सही। ओ स्टार्ट विद ब्रेड, ठीक है। तो यहाँ से ब्रेड मैंने उठाई, इसको मैंने रखा यहाँ पर। Add toasty fillings, then bread to finish. ये तो बहुत सिंपल है। फिलहाल मैंने एक टमाटो लेके यहाँ पर रख दिया है एंड एक लेते हैं चीज। वैसे चीज टोस्टी है तो मैं सोच रहा हूँ कि इसके अंदर बहुत सारी चीज रखते हैं। एक रखी, दूसरी रखी, एक और लेकर आके रखते हैं। वैसे भी अपना नहीं है भाई, दूसरों का है। जितना हो सके सारा का सारा डाल देता हूँ। ये मैंने डाला यहाँ पे, इसको वापस से रखा यहाँ पे और लेते हैं। तो चीज टोस्टी में फिलहाल मुझे सिर्फ और सिर्फ चीज ही दिख रहा है, तो क्यों ना मैं इसके अंदर एक ये पता नहीं जो भी है इसको यहाँ पर रखते हैं एंड यहाँ पर एक मशरूम स्लाइस है, इसको भी रखते हैं एंड साथ में थोड़ा सा अनियन लेते हैं। और अब इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज की कमी है और वो है चीज। थोड़ा सा यहाँ पर इसको रखा, थोड़ा सा और यहाँ पर, और अब रखते हैं कुकुम्बर एंड लास्ट टॉपिंग बचती है अपना चीज। ये मैंने रखा यहाँ पर एंड अब रखते हैं इसके ऊपर ब्रेड। Let's go. तो फाइनली गाइस हमने अपने लिए एक टोस्टी बनाने के लिए रख दिया है। वैसे शायद से मैंने ओ ओके भाई मैंने कुछ ज्यादा ही चीज डाल दिया क्या? ये क्या हो रहा है? फीड मी? अरे मैं तो मजाक कर रहा था भाई, मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा चीज। भाई साहब इतना सारा चीज डाला वो फट ही गया। बट ये सारी चीजें गाइस मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि ये चीज की वजह से हुआ है, जिसका मतलब ये सब कुछ करा है उस बेबी ने। वैसे अगर मैं इस फ्रिज को ओपन करूं, ओके बाय the way अपना टास्क है feed the baby you monster. हाँ वैसे यार इसका मैंने बहुत सारा चीज वेस्ट कर दिया तो ये मुझे मॉन्स्टर तो कहेगा ही, बट चलो इसका जो ये बॉटल ऑफ मिल्क है इसको लेकर चलते हैं। ये फ्रिज तो मुझे समझ आता है कि लंबा हो गया था, बट अभी इसके अंदर ये इतने सारे रास्ते कहाँ से आ गए? पता नहीं भाई जगह जगह पे ये क्या क्या चीजें पड़ी हुई है। भाई साहब मुझे शायद से इस जगह से निकलने के लिए कोई ना कोई रास्ता ढूंढना पड़ेगा एंड सामने मुझे एक रास्ता मिल चुका है। क्या मैं सही जगह पे जा रहा हूँ? ओके मैं किसी ना किसी जगह पर तो आ चुका हूँ एंड मैं घूम फिर के वापस से इसके घर के अंदर आ गया। ओके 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 ये ले भाई तेरा दूध, मैं बेफालतू में तेरे से मजे नहीं लेने वाला। इसको बिठाते हैं यहाँ पर एंड अभी मुझे बस इसकी नैपी को लेना है एंड अभी ये मेरे साथ कुछ करे ना बस। ठीक है तो भाई अभी सब कुछ ठीक चल रहा है। ओ भाई मुझे लगा ही था, मुझे ऐसा फीलिंग आई थी कि ये कुछ ना कुछ तो करने वाला है। और ये जो टॉय बॉक्स था ये फिलहाल ओपन हो चुका है। ओके ये बच्चा उड़ भी सकता है, ये चीज मुझे पहली बार पता चली। And break the emergency glass. Okay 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 guys, तो ऊपर जो मैंने इमरजेंसी ग्लास देखा था मुझे उसको ओपन करना है ताकि मैं उसके अंदर से पैसिफायर निकाल के इस बच्चे को पैसिफाई कर सकूं। Let's go let's go let's go, भाग के चलते हैं सामने की तरफ। ये बच्चा मेरा रास्ता ब्लॉक कर रहा है। Let's go. ओ बस तेरी तो डरा दिया भाई इसने मेरे को। बट ओ अच्छा ठीक है मैंने इसको ब्रेक कर दिया, बट वो बच्चा कहाँ पर है? ओके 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 भाई इसके पूरे के पूरे घर की हालत बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है। एंड ये ले भैंस की आंख, बेटा मेरे को भी आते टोटके। अभी मैंने इसको ये पैसिफायर दे तो दिया है जिसकी वजह से ये शांत हो चुका है, बट मुझे नहीं पता ये कब तक शांत रहने वाला है। एंड अभी अपने लिए अच्छा यही है कि मैं इसको उसके बेड के ऊपर सुला कर आ जाऊं। ओके ये क्या हो रहा है भाई? मुझे इतना तो पता था कि ये बच्चा कुछ ना कुछ अजीब हरकतें करता है, बट ये इतने ज्यादा डेंजरस होगा इस चीज का आइडिया मुझे नहीं था। ओके सेटल बेबी, बट वो है कहाँ पर? ओ तेरी, अभी तो यार मैंने इसको पैसिफाई भी दे दिया है, तो क्या ये कुछ काम नहीं कर रहा है? शांति से तो बैठ चुका है, बट मुझे इसके लिए प्लशी चाहिए एंड अगर मैंने गलत प्लशी रखा ना तो इस बार मुझे लग रहा है कि ये कुछ ज़्यादा ही गुस्सा होने वाला है। वैसे मैंने सही रखा है। और अभी इसको वापस से स्टोरी सुनाते हैं ताकि ये शांत हो जाए। तो ये स्टोरी होने वाली है the prince and the sheep. Guys जैसे जैसे ये स्टोरी आगे बढ़ती जा रही है वैसे वैसे मुझे इस बच्चे का नेक्स्ट रूप देखने को मिल रहा है। ये स्टोरी ना भाई अभी कुछ ज्यादा ही अलग हो चुकी है। ओके ये क्या है? ओह क्या? अबे तेरे पास ये चेयर कहाँ से आई? ओ भाई साहब ये सब क्या चल रहा है? ये बेबी अभी कुछ अलग ही चीजें कर रहा है भाई। पता नहीं मैं कहाँ पर जा रहा हूँ, बट ओके ये गुड नाइट। तो वैसे तो ये गेम इतना ज्यादा डेंजरस नहीं था, बट बाद में जब ये बेबी अपनी असली चीजें दिखाने लगा तब हमें पता चला कि ये बेबी क्या क्या कर सकता है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना एंड मुझे कमेंट्स में जाके बताओ कि मुझे इसका सेकंड पार्ट बनाना चाहिए या फिर नहीं। और जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है वो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। एंड मुझसे बात करने के लिए और अपडेट जानने के लिए मुझे फॉलो कर लो Instagram. तो गाइस बस आज की इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you soon.